madhya pradesh के श्योपुर जिले की विजयपुर तहसील की ग्राम पंचायत बड़ौदा कला से नवनिर्वाचित सरपंच काजल धाकड़ ने मध्य प्रदेश की सबसे कम उम्र की सरपंच बनाकर एक रिकॉर्ड बना दिया है। उनकी उम्र महज 21 साल 5 दिन है। मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले की विजयपुर तहसील की ग्राम पंचायत बड़ौदा कला से नवनिर्वाचित सरपंच काजल धाकड़ ने मध्य प्रदेश की सबसे कम उम्र की सरपंच बनकर रिकॉर्ड बना दिया है। हम आपको बता दें कि जब हमारे संवाददाता ने उनसे बात की तो उन्होंने बताया कि पहले से मेरा राजनीति के क्षेत्र में आने का इरादा नहीं था, लेकिन बड़ौदा कला पंचायत के ग्रामीणों व गरीबों की समस्याओं को देखते हुए मैंने सरपंच पद पर आवेदन करने का फैसला लिया, क्योंकि हमारे गांव में पानी की समस्या एक सबसे बड़ी समस्या थी। इसके लिए गरीबों के लिए आवास, लाइट, अच्छी सड़क का निर्माण, युवाओं के लिए रोजगार दिलाने के उद्देश्य से मैं चुनावी मैदान में उतरी और पंचायत की जनता ने मुझ पर विश्वास दिलाते हुए भरपूर आशीर्वाद दिया। अब मैं पंचायत के विकास के लिए हर कदम 24 घंटे कार्य करूंगी, जिससे कभी भी मेरे गांव के गरीब लोगों को किसी प्रकार की समस्या न आए। युवा सरपंच काजल धाकड़ ने बताया कि मैं बीएससी नर्सिंग कर रही थी, मेरा राजनीति में आने का इरादा नहीं था, लेकिन गांव की समस्या को देखते हुए मैंने सरपंच बनने की बात सोची। अब मैं गांव का विकास करूंगी। बड़ौदा कला पंचायत के सभी गांव वासियों का आभार प्रकट करते हुए उन्होंने धन्यवाद दिया।
नाम काजल धाकड़ है। मैं ग्राम पंचायत बड़ौदा से चुनी गई हूँ। मैं अपनी ग्राम पंचायत से चुने जाने पर बहुत खुश हूँ और सभी की बहुत आभारी हूँ। सबको धन्यवाद करती हूँ कि उन्होंने मुझे अपनी ग्राम पंचायत में चुना है। मैं अपनी ग्राम पंचायत के लिए, विकास के लिए बहुत पूर्ण रूप से सहयोग करूँगी। जी, मैं अपने गांव में जो भी समस्याएं हैं उन सब सभी समस्याओं का समाधान करने की पूरी कोशिश करूँगी। हमारे गांव में जो भी समस्याएं हैं, जैसे गरीब वर्ग के लिए आवास की बहुत प्रॉब्लम है, मैं उन सबको सॉल्व करना चाहती हूँ और अपने गरीब वर्गों, आदिवासी लोगों के लिए आवाज़ देना चाहती हूँ। और सड़क सड़क की भी बहुत प्रॉब्लम होती है, कीचड़ की प्रॉब्लम होती है, उसको समाधान करना चाहती हूँ। पानी की समस्या बहुत है हमारे गांव में, पीने का पानी की बहुत प्रॉब्लम होती है, तो मैं चाहूँगी कि हमारे गांव में पीने का पानी घर घर पहुँच सके।
इस टाइम आप
जिस टाइम मेरी एज ट्वेंटी वन ईयर है।
तो आप।
जी, हमारे गांव में पहले कभी कोई लड़की सरपंच या किसी भी इलेक्शन में खड़ी नहीं हुई, तो मैं चाहती थी कि इलेक्शन में खड़े होकर मैं अपने गांव के विकास के लिए योगदान दे सकूं।